तो मेरा नाम है शिवशंकर तिवारी और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel exam warriors begins. देखिए, एनटीपीसी लेवल फाइव में सेकंड डीवी को लेकर के एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई है जिसके ऊपर आज हम चर्चा करने वाले हैं। और इसमें ये बात बताई जा रही है कि सेकंड डीवी को की जो लिस्ट होगी वो कब तक आ जाएगी ये आपको आज पता चलेगा। इसके अलावा एक जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है जिसके बारे में मुझे भी आइडिया नहीं लग रहा था और और जो भी छात्रों की जो डिमांड थी वो काफ़ी टाइम से हमारे कमेंट बॉक्स में भी ये पूछा जा रहा था कि कम छात्रों को क्यों लिया जा रहा है। जैसे कि आपने देखा होगा कि अभी तक जितने भी बोर्ड में रिजल्ट आए हैं, जितनी भी वैकेंसीज रही हैं, उन वैकेंसी से किसी किसी में पचास स्टूडेंट, किसी में सौ स्टूडेंट, किसी में पचहत्तर, ऐसे करके छात्रों को कम लिया जा रहा था, जितनी वैकेंसियों से कम लिया जा रहा था। तो ऐसा क्यों लिया जा रहा था, इसके लिए भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में यहाँ पे बातें बताई गई हैं, तो इसको हम लोग जानेंगे। इसके बाद एक और जो सबसे बड़ा जो आ, आप सभी लोगों का डाउट है वो ये है कि अगर आपका नंबर कट ऑफ के बराबर है या उससे कभी-कभी अधिक भी है तो भी लिस्ट में नाम नहीं है, तो इसका क्या रीजन है, क्या ये कैसे ऐसा हो जा रहा है और क्या बाद में जब सेकेंड डीवी आएगी तो उसमें आपका नाम आ सकता है। तो इस सभी विषयों के ऊपर हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो जरूर आप इसे लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि जो भी रेलवे से रिलेटेड अपडेट होंगी वो आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी। चलिए बात करते हैं नोटिफिकेशन को लेकर के कि किस बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है और क्या उसमें बताई गई है। तो देखिए, ये है नोटिफिकेशन। कल शाम के समय में ये नोटिफिकेशन आया था आरआरबी तिरुवनंतपुरम की तरफ से, ठीक है, जिसमें ये पूरी तरीके से क्लियर कर दिया गया है सेकंड डीवी को लेकर के और कम छात्रों को क्यों लिया जा रहा है, ठीक है। तो देखिए, इसी नोटिफिकेशन को हम लोग यहाँ पढ़ते हैं और क्या क्या बातें बताई गई हैं वो हम यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। Notice for information of level five candidate of C E N एक दो हज़ार उन्नीस एनटीपीसी। लिखा गया, with reference to level five result notified on चौबीस ग्यारह दो हज़ार बाईस, it is informed that the provisional short listing of candidate have been done based on their C B T two marks and option given by the candidate for different level post. तो देखिए, यहाँ पर तो पहली बात ये लिखी गई, जो भी नोटिफिक जो भी लेवल फाइव में रिजल्ट दिए जा रहे हैं, सीबीटी टू के जो मार्क्स हैं वो उसका बेसिस है। इसके अलावा जो भी आपने प्रेफरेंस दिया है, ठीक है, जो भी पे लेवल फाइव में जॉब है, जो चार पोस्ट है, उनका जो प्रेफरेंस दिया है ये उसके बेसिस पर रिजल्ट तैयार किया जा रहा है। आगे बताया जा रहा है कि for the first document verification for level five notified on चौबीस ग्यारह दो हज़ार बाईस, while candidate shortlisted against all the vacancies of goods guard Have been called. In the case of senior commercial cum ticket clerk, only around eighty-five percent of community wise shortlisting candidate have been called in this D V। तो देख रहे हो आप, यहाँ पर जो है इम्पोर्टेंट बात बताई गई है कि जो भी गुड्स गार्ड का है या फिर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क का है, उन सभी के लिए यहाँ पर पचासी परसेंट ही स्टूडेंट को बुलाया जा रहा है, ठीक है। और ऐसा क्यों किया जा रहा है, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो गुड्स गार्ड की जो पोस्ट है जी जी की, उसमें जो है जो कि मेडिकल स्टैंडर्ड है वो ए टू मांगा जा रहा है। और ऐसा देखा जा रहा है कि लगभग बारह से पंद्रह परसेंट छात्र जो है ना वो ए टू मेडिकल स्टैंडर्ड में फेल कर जा रहे हैं। और इसी वजह से आपने देखा था कि लेवल सिक्स में काफी सारे स्टूडेंट जो है वो फेल हो गए। तो किसी किसी बोर्ड में, लगभग हर बोर्ड में सेकंड डीवी जारी किया गया और किसी किसी बोर्ड में थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ भी डीवी लिस्ट जारी की गई थी। और उसकी सबसे बड़ी वजह थी ए टू मेडिकल स्टैंडर्ड, क्योंकि छात्र फेल हो जा रहे हैं। तो ऐसे में यहाँ पर भी वही चीज की जा रही है, क्योंकि गुड्स गार्ड में ए टू मेडिकल स्टैंडर्ड मांगा गया है, बट अगर ये छात्र मेरिट लिस्ट में हैं और गुड्स गार्ड में ये फेल कर जाते हैं ए टू मेडिकल स्टैंडर्ड, तो जो नीचे वाली जो पोस्ट है जिसमें B two C two standard मांगा गया है, तो उन छात्रों को उसमें शामिल किया जाएगा। इसीलिए सभी पोस्ट पर पचासी परसेंट से अधिक छात्रों को नहीं बुलाया जा रहा है, जिसकी वजह से बाद में जब सेकेंड डीवी आएगी तो बचे हुए पोस्ट को भरा जाएगा। देखिए आगे लिखा गया है कि the balance candidate in senior commercial cum ticket clerk post and those shortlisted for all the vacancies of senior clerk cum typist will be called in second document verification tentatively planned in the first week of January दो हज़ार तेईस। तो बाकी के जो भी छात्र होंगे, जो भी वैकेंट सीटें रह जाएंगी, उनके लिए सेकेंड डीवी लिस्ट आएगी। और वो डीवी की लिस्ट कब आएगी, तो फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी, क्योंकि आपने देखा है कि अभी तक जो भी मेडिकल का जो डेट दिया जा रहा है normally first week of December, यानी कि पांच से छह दिसंबर से लेकर के बाईस से पच्चीस दिसंबर तक का डेट दिया जा रहा है ऑलमोस्ट सभी आर आर बी में। तो लगभग लगभग दिसंबर का जो पूरा समय है वो इस डीवी में ही चला जाएगा। और इस वजह से उसके बाद जब पूरा का पूरा लिस्ट तैयार होगा तो सेकंड डीवी की भी लिस्ट आएगी, जो कि जनवरी में फर्स्ट वीक में आ जाएगी। तो मैं उन छात्रों से कहना चाहूंगा कि जिन छात्रों के नंबर, जैसे मान लीजिए कि कट ऑफ जो है अठहत्तर पॉइंट तीन तीन गया है किसी बोर्ड का, ठीक है, और आपका मार्क्स भी इतना ही है, तो देखिए क्या है कि सेकेंड डीवी में आपका नाम आने की चांस है, ठीक है। क्योंकि होता क्या है कि जब कभी अगर मान लीजिए कि चार सौ वैकेंसी है, चार सौ छात्रों को लेना है, लेकिन ये चार सौ छात्र जो है वो अठहत्तर पॉइंट पाँच पे पूरे हो गए, मतलब तीन सौ नब्बे छात्र जो है, तीन सौ नब्बे छात्र मान लीजिए कि अठहत्तर पॉइंट पाँच पर ही पूरे हो गए, बच्चे कितने, दस छात्रों को और लेना है। तो जब पीछे आते हैं अठहत्तर पॉइंट तीन तीन पे, तो यहाँ पर उन्हें लगभग लगभग मान लीजिए बीस छात्र मिलते हैं एक सेम नंबर पे। तो ऐसे में दस ही छात्रों को लेना है उन्हें, तो वो दस छात्र वही होंगे जिनका एज जो है ना अधिक होगा। अधिक एज वाले को प्रायोरिटी दी जाती है और उन्हें ही ले लिया जाएगा। तो आपका नंबर कट ऑफ के बराबर होने के बावजूद भी नहीं आया है, इसका सीधा सा मतलब है कि उस नंबर पे और भी अधिक छात्र हैं जिनका एज आपसे अधिक था और उन्हें उन्हें कट ऑफ उन्हें शामिल कर लिया गया है। ठीक है, तो ये वजह होती है। अगर मान लीजिए कभी डेट ऑफ बर्थ या फिर जो आपका एज है वो भी मैच कर गया, तो फिर आपका नेम के अल्फाबेट से मैच किया जाता है, जिसका अल्फाबेटिकल ऑर्डर पहले आता है तो उसको पहले प्रायोरिटी दे दी जाती है। तो इस तरीके से ये चलता है। अब अगर मान लीजिए आपका नहीं हुआ है तो आपको क्या करना चाहिए? देखिए, अगर आपका नहीं हुआ है तो घबराने की जरूरत नहीं है, सेकंड डीवी लिस्ट का आप वेट कर सकते हैं। ठीक है, हालांकि इसके लिए आप कॉन्फिडेंटली वेट नहीं करेंगे क्योंकि पता नहीं कितने छात्र हैं इस नंबर में, इसका कोई आइडिया नहीं है। दूसरी बात, कितनी वैकेंसी खाली रह गई है, क्योंकि पचासी परसेंट की बात कर रहे हैं तो आप अपने कैटेगरी में चेक कर सकते हो। मान लीजिए आपके कैटेगरी में टोटल सौ पोस्ट है तो वहां पर पंद्रह सीट अवश्य ही खाली होंगी, लेकिन ये अंदाजा लगाना डिफिकल्ट है कि आपका जो नंबर है उस नंबर पर पंद्रह ही छात्र हैं या फिर उससे भी अधिक हैं, पचास भी हो सकते हैं, सौ भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो इस वजह से आपको हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकते कि आप इसके भरोसे बैठिए, बट आप एक उम्मीद कर सकते हैं कि मे बी जब सेकेंड लिस्ट आएगी तो उसमें आपका नाम आ जाएगा। हालांकि अगर आप दूसरे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेफिनेटली मन लगा के करिए। ग्रुप डी में अगर आपने एग्जाम दिया है तो उसके फिजिकल की प्रिपरेशन करिए अगर आपका अच्छा नंबर है तो। और दूसरी बात, जिन छात्रों के नंबर अधिक है फिर भी उनका लिस्ट में नाम नहीं आया है तो उसकी वजह क्या हो सकती है? देखिए, उसकी जो वजह है ना वो ये है कि मान लीजिए कि, कि आपका जो है आ, नंबर जो है कट ऑफ जो है वो बयासी गया हुआ है। ठीक है, ये है टाइपिंग पोस्ट का कट ऑफ बयासी गया हुआ है और आपका नंबर चौरासी है, फिर भी आपका लिस्ट में नाम नहीं आया है। तो इसकी तो पहली वजह ये हो सकती है कि आप टाइपिंग में फेल हैं, इसीलिए टाइपिंग पोस्ट में आपका नाम ही नहीं आया है। ठीक है, दूसरी वजह ये हो सकती है कि बयासी तो कट ऑफ गया है लेकिन आपकी प्रायोरिटी में ये सबसे लास्ट में था और फर्स्ट प्रायोरिटी में आपने किसी ऐसी पोस्ट को दिया था जिसका कट ऑफ आपके नंबर से अधिक था, तो प्रायोरिटी भी यहाँ पर मैटर मैटर करती है। ठीक है, तो इन दोनों वजहों से हो सकती है कि आपका नंबर ना आया हो, बट बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आपका नंबर अधिक है कटअप से तो डेफिनेटली सेकंड डीवी में तो हंड्रेड परसेंट ही चांस है कि आपका नाम आ जाएगा। ठीक है, ये हंड्रेड परसेंट चांस है। हाँ, बस ये रखना है ध्यान कि अगर आप टाइपिंग पास हैं तो ही आपका टाइपिंग वाले में नाम आएगा, नंबर भले ही आपका अधिक है। और अगर आप टाइपिंग फेल है तो आपको ये देखना होगा कि क्या आपका नॉन टाइपिंग पोस्ट की कटअप से अधिक है या नहीं है। तो ये सारी बातें हैं जो मैंने आपको बताई। तो ये इन्फॉर्मेशन थी। आगे जो यहाँ पे लिखा गया है वो भी ध्यान में रख लीजिए कि candidate short listed में kindly note that the short listing made is only provisional and after the result of document verification and medical fitness standard, final shortlisting of candidate will be done for all the three post under level five based purely on the C B T two marks। तो यहाँ बोला गया कि अभी तक जो भी लिस्ट में नाम दिए गए हैं वो पूरी तरीके से प्रोविजनल है, बाकी जो फाइनल लिस्ट है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के बाद जारी की जाएगी। ठीक है, तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो आपको मुझे देनी थी। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी, आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो जरूर आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि जो भी अपडेट होता है आपको यहाँ पे कंटिन्यूअसली मिलता रहेगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।